Tulsi plant, इसे आप कैसे लगा सकते हैं और कैसे बचा सकते हैं? सबसे ज़्यादा इसे डिस्टर्बिंग समय हो जाता है। अब जो महीना आएगा ठंड का महीना, ऐसे अभी बारिश का महीना है, ठंड के महीने में थोड़ा डिस्टर्बिंग इसके लिए हो जाता है। और तुलसी को माता का दर्जा मिला हुआ है तो ऐसे भी ये प्लांट हर एक हिंदू के घर में तो रहता ही है। और मेडिसिनल प्रयोग के कारण भी हर एक आदमी रखते हैं। इसके मंजर को आपको बराबर तोड़ते रहना होगा। अगर जितना बार आप चाहें उतना बार तोड़िएगा, तभी जाके आपका तुलसी का प्लांट बचेगा। और पूसी बनाने के लिए इसको पहले आपको अच्छी तरह से मिट्टी का खाद बनाना होगा और मिट्टी में खाद आपको ज़्यादा कोई रिच फर्टिलाइज़र नहीं देना होगा। फर्टिलाइज़र के नाम पे ज़ीरो आपको वर्मी कंपोस्ट देना होगा, प्योर वर्मी कंपोस्ट या गोबर आपको देना होगा, क्योंकि तुलसी का सबसे ज़्यादा मेडिसिनल प्रयोग है। उसके बाद इसे आप, इसका प्लांट आपको चलाना भी होता है और इसको आप जहाँ लगाइएगा वहाँ लोग मिट्टी में ही ज़्यादातर लगाते हैं, ऐसे ही छोड़ देते हैं, क्योंकि उसमें रिच फर्टिलाइज़र जहाँ दीजिएगा तो ये बहुत वो हो जाता है और ख़राब भी हो जाता है, क्योंकि कभी कभी भी बॉर्नबिल हॉर्नबिल लोग डाल देते हैं, लेकिन वो तो अपने आप में पूजा लोग करते हैं, तो इसके लिए तो वो डालना ही नहीं चाहिए। सबसे ज़्यादा पहला नंबर पे ये देखें जो पूजा करने वाला चीज़ है, इसलिए ये मेरा छोटा सा वो क्यारी है, उसी में एक प्लांट है और एक प्लांट से इतना बड़ा बना दिए हैं। ये दो महीने का है और दो महीने में इतना है। इसमें सिर्फ गोबर की खाद है, जो कि सड़ी हुई गोबर की खाद है, दो सालों का गोबर का खाद है जो सड़ा हुआ है, और वो हम दिए थे पाँच के जी और दस के जी इसमें मिट्टी भरा हुआ है, नीचे से कोई वो नहीं है। और देखिए कितना अच्छा पूसी बना हुआ है। यही पिंच कर देते हैं, सबसे अच्छा सारा ये नीचे डाल देते हैं वहीं पे, जिससे इसका प्लांट बराबर वहाँ जर्मिनेशन होते रहता है और निकाल के इधर उधर बांटते हैं या कहीं लगा देते हैं। आप यही काम कीजिए, बांटिए या लगा दीजिए, ये सबसे अच्छा रहता है। और ऊपर से सारा तोड़ देते हैं, जिससे पिंच ये जितना ज़्यादा ये देगा, बीज बनाएगा, उतना ही ज़्यादा पहले ख़राब होगा, इसलिए आप ध्यान दीजिए, जो बीज बनने ना दीजिए और बीज बनने से पहले ही हटा दीजिए। ये सूख गया है, इससे ज़्यादा वीडियो बनाने का कारण ये सुखा लिए हैं, नहीं तो पहले ही कोमल पत्ती रहता है तभी ही आप पिंच कर दीजिए। इससे पहले चुटकी बजा के लोग इसको काटते हैं, ये सब आप ध्यान दे दीजिएगा, नहीं तो बहुत ज़्यादा ये होता है। और ये सेंसिटिव प्लांट होता है, इसे लोग पूजा करते हैं तो इसके लिए भी रखते हैं। इसमें वर्मी कंपोस्ट और मिट्टी का मिक्सचर रहना चाहिए, पचहत्तर पच्चीस का रेशियो रहना चाहिए, जिससे ये रिच फर्टिलाइज़र बनते रहे। और पाँच या दस रुपये में कहीं प्लांट मिल जाएगा, या अभी इसका बीज कहीं से ले आइए दो चार, और उसे ही आप गमला में डाल दीजिए, वो आराम से ये ग्रो हो जाएगा। वहाँ ग्रो होने में एक दो प्लांट तो आराम से ग्रो हो जाता है। सबसे ज़्यादा इसे ठंड के मौसम में, ठंड के मौसम में इसे जहाँ मतलब ऊपर से पूरा या मीराकुलान रोगर का स्प्रे इस बार किया था घर पे जो था, और ऐसे तो नहीं करना चाहिए, लेकिन क्या करे प्लांट को बचाने के लिए मीराकुलान रोगर का स्प्रे किए तो वो इस बार बच गया है। और फंगिसाइड फंगस ही सबसे ज़्यादा अटैक करता है ठंड के मौसम में और कीट कीट भी अटैक करता है, इसलिए मिराकुलान रोगर का प्रयोग किया था। और एक को झाँप के रखा था तो वो किसी कारण बस सूख गया था, वो सबसे पहले वही सूखा, तो इसीलिए झाँप के उतना अच्छा नहीं, आपको सूती कपड़ा से झाँपना होगा, मतलब धोती जैसे हो गया, क्योंकि सूती कपड़ा में अंदर एयर सर्कुलेशन होते रहेगा तो वो प्लांट बचेगा, नहीं तो ऐसे नहीं बच पाएगा। और ऐसे झाँप दीजिएगा तो वो प्लांट आराम से सूख जाएगा, तो ये सब ध्यान दे दीजिए। और ये प्लांट आपको चलाना है तो सबसे अच्छा वर्मी कंपोस्ट मिट्टी का आप मिक्सचर रखिए और उसमें प्लांट लगा दीजिए। और इसे सेमी शेडेड एरिया में नहीं रखिए, पूरा धूप सुबह से लेकर शाम तक की धूप रहना चाहिए, जो एक आइडियल धूप होना चाहिए, जो कि बहुत अच्छा रहता है। और आइडियल धूप में यही होता है जो प्लांट बहुत अच्छा चलता है। और प्लांट, एक प्लांट आप एक जगह दो तीन प्लांट लगा दीजिएगा तो बहुत घना लगेगा, इसलिए एक प्लांट ही लगाइए, एक प्लांट से आप बहुत बड़ा बना लीजिएगा। और अभी लगाइएगा तो ठंड के मौसम में आपको गमला में रखे रहिएगा तो घर में भी रख लीजिएगा। लोग एप्सम सॉल्ट या कोई भी खाद देते हैं, हम उतना खाद का प्रयोग नहीं करते हैं, क्योंकि तुलसी खाने के लिए भी होता है। लोग इसे खांसी के रूप में उबाल के पीते हैं तो उसके रूप में भी लोग यूज करते हैं, तो इसलिए उतना ज़्यादा नहीं करना चाहिए। और उबाल के पीने के लिए लोग रखते हैं तो अपना वो कर लिए। इससे अगर एक प्लांट आप रखिएगा तो दस बारह बीस पच्चीस प्लांट अपने आप बनते रहेगा, इसका कोई वो जोर नहीं रहता है। और जितना बीज नीचे गिरा दीजिएगा एक हज़ार प्लांट बन जाएगा, जितना बीज इसमें रहता है। एक प्लांट हो गया तो वहाँ अगर ज़मीन पे है तो बहुत ज़्यादा दूर में फैल जाता है, तो उसको हटाने भी पड़ता है, ऐसा भी देखा गया है जो एक जगह बहुत सारा प्लांट हो जाता है। और इसमें राम तुलसी और श्याम तुलसी दो रंग का आता है, एक ये ब्लैक वाइट वाला है राम तुलसी जिसे कहा जाता है, एक ब्लैक वाला आता है जिसे श्याम तुलसी कहा जाता है। ये विष्णु को चढ़ाया जाता है, वो कृष्ण को चढ़ाया जाता है, यही अंतर दोनों में रहता है। ऐसे जो भी आप चढ़ाने सकिएगा वो आप कीजिए। और बहुत सारा तुलसी का तो ऐसे वेराइटी बहुत सारा है, लेकिन दो तुलसी जो पूजा पाठ के लिए यूज किया जाता है यही दोनों रहता है। धन्यवाद, इतना देर वीडियो देखे हैं तो मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें।